नमस्कार साथियों, TET परीक्षा अध्ययन नामक सीरीज में मैं आपके लिए हिन्दी भाषा से संबंधित 30 प्रश्नों को पुनः लेकर आया हूँ। यह वीडियो नंबर सात है और भी छः वीडियोस अपलोड हो चुकी हैं, आप उन वीडियोस को भी देख सकते हैं। आप दोस्तों किसी भी राज्य से संबंधित TET परीक्षा का अध्ययन यदि कर रहे हैं तो आप ऐसे वीडियोस ज़रूर देखिए, क्योंकि ऐसे ही प्रश्न TET परीक्षाओं में पूछे जाते हैं, जैसे C TET, UP TET, Bihar TET, MP वर्ग तीन और भी अन्य राज्य से संबंधित परीक्षा हो सकती है, एच TET, इस प्रकार। तो दोस्तों आप किसी भी TET परीक्षा से संबंधित अध्ययन कर रहे हैं तो यह वीडियो आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन भी दबाएँ, जिससे नोटिफिकेशन के माध्यम से हमारे अन्य वीडियोस आप तक पहुंचने लगें। तो दोस्तों आप सब्सक्राइब जरूर कर लें। आइए देखते हैं तीस प्रश्नों को। टॉपिक है जनरल हिंदी। यहाँ पर पहले पद्यांश है, पद्यांश में से पंद्रह प्रश्न, फिर उसके बाद गद्यांश, तो गद्यांश में से भी पंद्रह प्रश्न पूछे जाएंगे। तो दोस्तों पद्यांश को पढ़ते हैं। मुख्य गायक के चट्टान जैसे भारी स्वर का साथ देती, वह आवाज सुंदर कमजोर कांपती हुई थी। वह मुख्य गायक का छोटा भाई है या उसका शिष्य या पैदल चलकर सीखने आने वाला दूर का कोई रिश्तेदार। मुख्य गायक की गरज में अब वह अपनी गूंज मिलाता आया है प्राचीन काल से। गायक जब अंतरे की जटिलतानों के जंगल में खो चुका होता है या अपने ही सरगम को लांघ कर चला जाता है भटकता हुआ एक अनहद में, तब संगतकार ही स्थायी को संभाले रहता है, जैसे समेटता हो मुख्य गायक का पीछे छूटा हुआ सामान, जैसे उसे याद दिलाता हो उसका बचपन, जब वह नौसिखिया था। तार सप्तक में जब बैठने लगता है उसका गला, प्रेरणा साथ छोड़ती हुई उत्साह अस्त होता हुआ, आवाज से राख जैसा कुछ गिरता हुआ, तभी मुख्य गायक को ढांढस बंधाता कहाँ से चला आता है संगतकार का स्वर। कभी-कभी वह यूं ही दे देता है उसका साथ, यह बताने के लिए कि वह अकेला नहीं है और यह कि फिर से गाया जा सकता है गाया जा चुका राग, और उसकी आवाज़ में जो एक हिचक साफ सुनाई देती है, या अपने स्वर को ऊंचा ना उठाने की जो कोशिश है, उससे विफलता नहीं, उसकी मनुष्यता समझा जाना चाहिए। यहाँ पर ये पद्यांश है दोस्तों, इन पद्यांश में से प्रश्न पूछे जाएंगे। तो हमें पद्यांश को पुनः पढ़ करके उसमें ही उत्तर छिपा हुआ होता है, हम थोड़ा सा समझेंगे और कुछ अलग से इसमें ज़्यादा दिमाग को लगाने की ज़रूरत नहीं है, बस थोड़ा सा पद्यांश के भाव को समझें।
प्रेरणा साथ छोड़ती हुई अस्त होता हुआ, इस पंक्ति में कौन सा शब्द नहीं है? तो यहाँ पर हम पुनः पंक्ति देख सकते हैं, प्रेरणा साथ छोड़ती हुई, प्रेरणा साथ छोड़ती हुई और उत्साह अस्त होता हुआ। तो दोस्तों यहाँ पर उत्साह शब्द ए नहीं दिया है, तो यह उत्साह शब्द यहाँ पर है, उत्साह इसका राइट आंसर है। अगला प्रश्न पुनः उसी पद्यांश से है, वह पैदल चलकर सीखने आने वाला दूर का क्या हो सकता है? कोई संगीतकार, कोई रिश्तेदार, कोई कला प्रेमी या कोई कलाकार। तो यहाँ पर जो शब्द आया था वह था रिश्तेदार या पैदल चलकर सीखने आने वाला दूर का कोई रिश्तेदार। तो यहाँ पर रिश्तेदार इसका राइट आंसर है। अगला प्रश्न है, स्थाई को गाते हुए वह जैसे समेटता है, मुख्य गायक का पीछे लुटा हुआ सामान, परिणाम, सम्मान या अभिमान। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं स्थाई को गाते हुए यहाँ पर लिखा है एक, इसमें समेटता हुआ मुख्य गायक का पीछे छूटा हुआ सामान। तो इसका जो राइट आंसर है वह है सामान। अगला प्रश्न देखते हैं, सामान यह राइट आंसर है। अगला प्रश्न है, मुख्य गायक को क्या बंधाता संगतकार कहीं से चला आता है? मुख्य गायक को क्या बंधाता संगतकार कहीं से चला आता है? साज, कपड़े, ढांढस या सामान। तो यहाँ पर जो शब्द आया था वह है ढांढस, ढांढस बंधाता हुआ। तो यह ढांढस शब्द यहाँ पर आया था, देख सकते हैं। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर ढांढस है। अगला प्रश्न पुनः उसी पद्यांश से है, मुख्य गायक की गरज में वह अपनी गूंज कब से मिलाता आया है? मुख्य गायक की गरज में वह अपनी गूंज कब से मिलाता आया है? प्राचीन काल से, मध्यकाल से, आधुनिक काल से, समारोह की शुरुआत से। तो इसका जो राइट आंसर है वह है प्राचीन काल से, प्राचीन काल से। अगला प्रश्न, मुख्य गायक की कैसी आवाज के साथ संगतकार की आवाज दब जाती है? मधुर, लयपूर्ण, पंचम या चट्टान जैसी भारी। तो मुख्य गायक की जो चट्टान जैसी भारी आवाज यहाँ पर लिखा हुआ है। सब दोस्तों पद्यांश में दिया हुआ है, पद्यांश को एक बार आप पुनः पढ़ सकते हैं और पढ़ करके आप उसको सही तरीके से आप समझकर उत्तर दे सकते हैं। इसमें जो शब्द लिखे हों वही शब्द हमें उत्तर देने हैं। तो यहाँ पर इसका उत्तर है चट्टान जैसी भारी। अगला प्रश्न है, संगतकार के माध्यम से कवि किस प्रकार के व्यक्तियों की ओर संकेत कर रहा है? संगतकार के माध्यम से कवि किस प्रकार के व्यक्तियों की ओर संकेत कर रहा है? साथ गाने वालों की ओर, नेपथ्य में रहकर परिश्रम करने वालों की ओर, मंच संचालकों की ओर या बजाने वालों की ओर। तो यहाँ पर जो जिस व्यक्तियों की संकेत किया है वह है नेपथ्य में रहकर परिश्रम करने वालों की ओर। जो पर्दे के पीछे रह कर के काम करते हैं वह सबसे ज़्यादा मेहनत करते हैं दोस्तों, तो उसी की ओर इन्होंने संकेत किया है, नेपथ्य में रहकर परिश्रम करने वालों की ओर। अगला है, गायक अपने ही सरगम को लांघ कर भटकता हुआ कहाँ चला जाता है? एक अनहद में, सुर से अलग, मंच के बाहर, धुन से अलग। तो इसका राइट आंसर है एक अनहद में। अनहद शब्द यहाँ पर आया था, वह एक अनहद में चला जाता है, भटकता हुआ एक अनहद में। तो यहाँ पर अनहद शब्द है दोस्तों, राइट आंसर है। अगला प्रश्न है, जब गायक अंतरे की जटिल तानों और आलापों में खो जाता है तो संगतकार किसको संभाले रहता है? स्थायी को, तबले को, सरगम को या अंतरे को? तो यहाँ पर स्थायी राइट आंसर है, स्थायी को संभाले रहता है। जो मुख्य आवाज है उसको संभाले रहता है, स्थायी को संभाले रहता है। तो यहाँ पर स्थायी शब्द आया था, आप देख सकते हैं, स्थायी को संभाले रहता है संगतकार। आगे पुनः पद्यांश से प्रश्न, गायन के समय मुख्य गायक सुर में कौन अपना सुर मिलाता है? गायन के समय मुख्य गायक स्वर में कौन अपना स्वर मिलाता है? सारंगी वादक, वायलिन वादक, तबला वादक या संगतकार? तो यहाँ पर संगतकार शब्द है, तो संगतकार इसका राइट आंसर है। अगला प्रश्न, गायक किसकी जटिल तानों में खो जाता है? गायक किसकी जटिल तानों में खो जाता है? अंत की, मुखड़े की, मतले की या अंतरे की? तो इसका राइट आंसर है अंतरे की। अंतरे की जटिल तानों में जब खो जाता है तो यहाँ पर देख सकते हैं अंतरे की लिखा हुआ है। गायक जब अंतरे की जटिल तानों के जंगल में खो चुका होता है या सरगम को लांग कर चला जाता है भटकता हुआ एक अनहद में, तो यहाँ पर अंतरे की जटिल तान, यह राइट आंसर है। अगला प्रश्न, कभी कभी वह यूँ ही क्या बताने के लिए दे देता है उसका साथ, कि वह भी ठीक गाता है, कि वह अकेला नहीं है, कि वह वादक है, कि वह सुर में है। तो वह यह बताता है कि वह अकेला नहीं है, अकेला नहीं है, इसलिए वह साथ दे देता है।
संगतकार साथ दे देता है, अकेला नहीं है यह बताने के लिए। अगला प्रश्न, संगतकार मुख्य गायक को बचपन के अतिरिक्त और क्या याद दिलाता है? वो दिन जब वह नौसिखिया था, इनमें से कोई नहीं, जब बाजा बजाता था, जब वह खेलता था। तो वह इसका पहला राइट आंसर, वे दिन जब वह नौसिखिया था। नौसिखिया मतलब होता है नया नया सीखा, जिसने नई नई चीज़ सीखी हो या नया नया गायन वादन सीखा हो तो वो नौसिखिया कहलाता है। तो जो नई चीज़ सीखता है उसको नौसिखिया कहते हैं। तो यह उसको याद दिलाता था। अगला प्रश्न, अपने स्वर को ऊंचा ना उठाने की जो कोशिश है उसे क्या नहीं समझा जाना चाहिए? उसका लड़कपन, उसका नौसिखियापन, उसका बांकपन या उसकी विफलता। तो इसका राइट आंसर है उसकी विफलता। उसकी, उसे विफलता नहीं, उसकी मनुष्यता समझा जाना चाहिए, यहाँ पर दिया हुआ है तो उसकी विफलता यह राइट आंसर है। अगला प्रश्न, कवि के मुताबिक संगतकार की आवाज़ में मौजूद हिचक को क्या समझा जाना चाहिए? उसकी मनुष्यता, उसकी परिपक्वता, उसकी विफलता या उसकी सफलता? तो उसकी मनुष्यता, मौजूद जो हिचक है उस हिचक को उसकी मनुष्यता समझना चाहिए। यह राइट आंसर है, उसकी मनुष्यता। अगला प्रश्न, अब यहाँ पर गद्यांश है, गद्यांश को पढ़ करके हमें प्रश्नों के उत्तर देना है। आज सुबह पूर्व में कुछ खास आकर्षक नहीं था, रंग की सारी शोभा उत्तर में जमी थी। उस दिशा में लाल रंग के, लाल रंग ने तो कमाल ही कर दिया था, परंतु बहुत ही थोड़े से समय के लिए। स्वयं पूर्व दिशा ही जहां पूरी रंगी ना गई हो, वहां उत्तर दिशा कर करके भी कितने नखरे कर सकती। देखते देखते वहां के बादल श्वेत पूनी जैसे हो गए और यथाक्रम दिन का आरंभ ही हो गया। हम आकाश का वर्णन करते हैं, पृथ्वी का वर्णन करते हैं, जलाशयों का वर्णन करते हैं, पर कीचड़ का वर्णन कभी किसी ने किया है? कीचड़ में पैर डालना कोई पसंद नहीं करता। कीचड़ से शरीर गंदा होता है, कपड़े मैले हो जाते हैं, अपने शरीर पर कीचड़ उड़े यह किसी को अच्छा नहीं लगता और इसलिए कीचड़ के लिए किसी को सहानुभूति नहीं होती। यह सब यथार्थ है, किंतु तटस्थता, तटस्थता से सोचें तो हम देखेंगे कि कीचड़ में कुछ कम सौंदर्य नहीं है। पहले तो यह है कि कीचड़ का रंग बहुत सुंदर है। पुस्तक के गत्तों पर, घर की दीवालों पर अथवा शरीर के कीमती कपड़ों के लिए हम सब कीचड़ के जैसे रंग पसंद करते हैं।
कलाभिज्ञ लोगों को भट्टी में पकाए हुए मिट्टी के बर्तनों के लिए यही रंग बहुत पसंद है। फोटो लेते समय भी यदि उसमें कीचड़ का एकाध ठीकरा का रंग लग जाए, ठीकरे का रंग आ जाए तो उसे बार बार्मटोन कहकर विज्ञ लोग खुश खुश हो जाते हैं। पर लो, कीचड़ का नाम लेते ही सब बिगड़ जाता है। नदी के किनारे जब कीचड़ सूख कर उसके टुकड़ों, टुकड़े हो जाते हैं, तब वे कितने सुंदर दिखते हैं। ज़्यादा गर्मी से जब उन्हीं टुकड़ों में दरारें पड़ती हैं, तब सुखाए हुए खोपरे जैसे दिख पड़ते हैं। नदी किनारे मीलों तक जब समतल और चिकना कीचड़ एक सा फैला हुआ होता है, तब वह दृश्य कुछ कम खूबसूरत नहीं है। इस कीचड़ का पृष्ठ भाग कुछ सूख जाने पर उस पर बगुले और अन्य छोटे बड़े पक्षी चलते हैं। तब तीन नाखून आगे और अंगूठा पीछे ऐसे उनके पदचिन्ह मध्य एशिया के रास्ते की तरह दूर दूर तक अंकित देख इसी रास्ते अपना कारवा ले जाने की इच्छा हमें होती है। फिर जब कीचड़ ज़्यादा सूख कर जमीन ठोस हो जाए, तब गाय, बैल, पाड़े, भैंसे, भैंस, भेड़, बकरे इत्यादि के पदचिन्ह उस पर अंकित होते हैं। उसकी शोभा और ही है। और फिर जब दो मदमस्त पाड़े अपने सींगों से कीचड़ को रौंद कर आपस में लड़ते हैं, तब नदी किनारे अंकित पदचिन्ह और सींगों के चिन्हों से मानो महिष कुल के भारतीय युद्ध का पूरा इतिहास ही इस कर्दम लेख में लिखा हो, ऐसा भास होता है। कीचड़ देखना हो तो गंगा के किनारे या सिंधु के किनारे, और इतने से तृप्ति ना हो तो सीधे खंभात पहुंचना चाहिए। इस प्रकार दोस्तों कीचड़ का वर्णन इसमें है। तो हम इन प्रश्नों का उत्तर देते हैं। सूखे हुए कीचड़ कैसे दिख पड़ते हैं? सोना जैसे, खोपरे जैसे, कोयला जैसे या मिट्टी जैसे? तो यहाँ पर जो इसका राइट आंसर है वह आया था खोपरा जैसा। जो नदी किनारे जब कीचड़ सूख जाता है, दरारें आ जाती हैं, तो वह खोपरे के जैसा लगता है। तो खोपरे जैसा, खोपरा मतलब होता है नारियल की जो ऊपर की जो परत होती है वो उसको खोपरा बोलते हैं, तो खोपरे जैसा यह लगता है। अगला प्रश्न इसी गद्यांश से है। देखते देखते बादल कैसे हो गए? श्वेत पूनी जैसे, काले हो गए, बरसने लगे या इंद्रधनुषी हो गए? तो यहाँ पर जो शब्द आया था वह है श्वेत पूनी, श्वेत पूनी जैसे हो गए। यहाँ पर हम देख सकते हैं देखते देखते वहाँ के बादल श्वेत पूनी जैसे हो गए। तो इस, यह इसका राइट आंसर है। अगला प्रश्न, पुनः उसी गद्यांश से, मदमस्त पाड़े किसको रौंदते हैं? सुअर को, भैंस को, पाड़े को, कीचड़ को। तो यह इसका राइट आंसर कीचड़ को रौंदते हैं, कीचड़ को। अगला प्रश्न, किस कुल के युद्ध का इतिहास दिखाई देता है? महिषकुल, रघुकुल, कौरवकुल या पांडवकुल? तो यहाँ पर जो आया था वह है महिषकुल। महिषकुल महिषकुल के भारतीय युद्ध का पूरा इतिहास। तो इस प्रकार महिषकुल इसका राइट आंसर है। अगला प्रश्न पुनः उसी गद्यांश से, कलाभिज्ञ लोगों को भट्टी में, कलाभिज्ञ लोगों को भट्टी में पकाए हुए बर्तनों के लिए कौन सा रंग पसंद आता है? हल्का आसमानी, लाल रंग, पीला रंग या कीचड़ का रंग? तो इसका जो राइट आंसर हुआ है कीचड़ का रंग, कीचड़ का रंग। अगला प्रश्न, कीचड़ देखना हो तो किन नदियों के किनारे पहुंचना चाहिए? यमुना और कावेरी, नर्मदा और गोदावरी, महानदी और सतलुज, गंगा और सिंध। तो यहाँ पर जो नदियों के नाम आए थे वे दो ही नाम आए थे, गंगा के किनारे या सिंधु के किनारे। तो इसका जो राइट आंसर है गंगा और सिंध, मतलब सिंधु। अगला प्रश्न पुनः उसी गद्यांश से, उत्तर दिशा क्या कर सकती है? रंग बदलना, उपर्युक्त सभी नखरे, कीचड़ पैदा करना। तो इसका जो राइट आंसर है उत्तर दिशा यहाँ पर आया था दोस्तों, हम देख सकते हैं एक बार। रंग की शोभा उत्तर में जमी थी, उस दिशा में लाल रंग ने तो कमाल ही कर दिया था। तो उत्तर दिशा कितने नखरे कर सकती है, उत्तर दिशा कर करके भी कितने नखरे कर सकती है। तो नखरे यहाँ पर राइट आंसर है, नखरे। अगला, विज्ञ लोग क्या कह कहकर खुश हो जाते हैं? विज्ञ लोग क्या कहकर खुश खुश हो जाते हैं? बारमेटोन, रंग रोगन, अति सुंदर, प्राकृतिक रंग। तो यहाँ पर जो शब्द आया था वह है बारमेटोन, बारमेटोन शब्द आया था, बारमेटोन। अगला प्रश्न, भारतीय युद्ध का पूरा इतिहास कहाँ लिखे होने का भास होता है? भारतीय युद्ध का पूरा इतिहास कहाँ लिखे होने का भास होता है? शिलालेख, कर्दम लेख, मर्दन लेख, संस्कृति लेख। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है कर्दम लेख, कर्दम लेख। यहाँ पर कर्दम शब्द आया था तो कर्दम लेख पर लिखे होने, कर्दम मतलब कीचड़ ही होता है, तो भारतीय इतिहास पूरा कीचड़ में लिखा हो ऐसा लगता है। तो कर्दम शब्द यहाँ पर आया था, आप देख सकते हैं कर्दम लेख में लिखा हो ऐसा। तो इस प्रकार अगला प्रश्न है, चिड़ियों के पदचिन्ह कहाँ के रास्ते की तरह दिखते हैं? चिड़ियों के पदचिन्ह कहाँ के रास्ते की तरह दिखते हैं? दक्षिण एशिया के, दक्षिण एशिया के, नदी के, जंगल के या मध्य एशिया के? तो इसका जो राइट आंसर है वह है मध्य एशिया के। यहाँ पर लिखा भी हुआ है मध्य एशिया के, तो यहाँ पर मध्य एशिया के राइट आंसर है। अगला प्रश्न है, कीचड़ के लिए क्या नहीं होती? खुशी, सहानुभूति, स्नेह या श्रद्धा? तो यहाँ पर जो इसका राइट आंसर है वह है सहानुभूति। कीचड़ के लिए किसी की सहानुभूति नहीं होती। यहाँ पर शब्द भी आया हुआ था सहानुभूति। आप कोई इसी में से शब्दों को खोज करके उत्तर देना है, कहीं अलग से आपको उत्तर नहीं देना है। तो शरीर गंदा, कपड़े मैले हो जाएं, यहाँ पर सहानुभूति शब्द होगा। कीचड़ के लिए किसी को सहानुभूति नहीं होती, तो यह सहानुभूति शब्द यहाँ पर सही है, राइट आंसर है। अगला प्रश्न, कीचड़ का पृष्ठभाग सूखने पर कौन से पक्षी उस पर चलते हैं? कोयल, कौआ, मैना या बगुले? तो यहाँ पर बगुला शब्द आया था, बगुले चलते हैं। अगला प्रश्न, कितने नाखून आगे और क्या पीछे करके पदचिन्ह बनाते हैं? तो तीन, ये उपर्युक्त में से कोई नहीं, एक नाखून आगे और पंजा पीछे, तीन नाखून आगे और अंगूठा पीछे, पांच नाखून आगे और पैर पीछे। तो इसका जो राइट आंसर तीन नाखून आगे और अंगूठा पीछे करके जो पक्षी के पद चिन्ह बनते हैं वह पद चिन्ह बहुत ही सुंदर लगते हैं, कीचड़ पर जो पद चिन्ह बनते हैं। आगे, हम किस किस चीज़ का वर्णन करते हैं? हम किस किस चीज़ का वर्णन करते हो? उपर्युक्त में से कोई नहीं, आकाश, पृथ्वी और जलाशय, हर चीज़ का, किसी चीज़ का नहीं। तो इसका जो राइट आंसर है आकाश, पृथ्वी और जलाशय का। अगला अंतिम प्रश्न इसी गद्यांश से है, गाय, बैल, पाड़े, भैंस, भेड़, बकरे इत्यादि के पदचिन्ह कहाँ अंकित होते हैं? घास के मैदान में, खेत में, सूखे हुए कीचड़ पर, कहीं नहीं। तो सूखे हुए कीचड़ पर अंकित होते हैं, यह राइट आंसर है। इस प्रकार दोस्तों ये तीस प्रश्न हुए। दोस्तों हिंदी भाषा से संबंधित तीस प्रश्नों को देखा। आप यदि किसी भी TET परीक्षा से अध्ययन संबंधित अध्ययन कर रहे हैं तो आप हमारे चैनल PM CLASSES को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं, जिससे हमारे वीडियोस आप तक पहुंच सकें। धन्यवाद मित्रों।